अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ समोसों की न्यू फोल्डिंग शेयर कर रही हूँ। चलें हम बनाना स्टार्ट करते हैं। समोसों की फोल्डिंग बनाने के लिए मैदा मैंने लिया है तीन कप। इसमें हम डालेंगे अजवाइन आधा चम्मच, आधा चम्मच मैं इसमें नमक का डाल दूँगी, तकरीबन सारा डाल देंगे, आधा चम्मच ही है। पाँच चम्मच मैं इसमें घी के डाल दूँगी। ये मैंने डाल दिए हैं। पहले हम इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर तीन से चार मिनट तक अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लिएगा। इसमें ये देखिए मिक्स हो गया है। मिक्स होने के बाद इसकी ये कंडीशन होगी। ये मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना शुरू करूँगी। पानी मैंने नॉर्मली लिया है। हमने इसकी बहुत सख्त डो गूंदनी है, नरम नहीं गूंदनी है। एहतियात से थोड़ा थोड़ा पानी डालिएगा। बस इतना पानी काफ़ी है। अब मैं इसको अच्छे तरीके से गूंद लूँगी। तकरीबन चार से पाँच मिनट तक इसको गूंद लीजिएगा कि ये बिल्कुल नरम हो जाए। ये देखें इस तरह की हो जाएगी गूंदने के बाद, ये कितनी नरम हो गई है। अब मैं इसे कवर करके रख दूँगी आधे घंटे के लिए। आधे घंटे से पहले आपने इसके समोसे नहीं बनाने हैं। ये मैंने कवर कर दिया है इसको। आधे घंटे के बाद हम इसकी शेप्स बनाएंगे। आधा घंटा गुजर चुका है। ये मैंने इसका कवर उतार दिया है। ये देखें डो नरम हो गई है बिल्कुल। हम इसे एक बार दोबारा गूंद लेंगे एक से दो मिनट तक। इस तरह से इसे दोबारा गूंद लीजिएगा। ये गूंद गई है, देखें कितनी सख्त हो गई है। अब मैं इसे काट लूँगी। जितनी आपको ज़रूरत हो उतनी काट लीजिएगा। मैं तकरीबन एक पेड़े जितना ले लूँगी इसे, नॉर्मली साइज़ के। मैं इस पेड़े की रोटी बेल लूँगी पहले। बहुत ज़्यादा पतली रोटी नहीं करनी है आपने। अब मैंने ये प्याला ले लिया है, छः इंच का सर्कल है ये। मैं इसे छुरी की मदद से ऐसे काट लूँगी ताकि परफेक्ट राउंड शेप कट जाए। ये देखें बिल्कुल परफेक्ट सर्कल आ गया है। अब मैंने तीन इंच की एक और राउंड शेप ले ली है। इसे मैं तीन इंच की रोटी काट लूँगी। इस तरीके से काट लिएगा, आसानी से कट जाएगी। ये मेरे पास दो आ गई हैं। बीच में मैंने इसकी फीलिंग रख ली है, एक चम्मच भर के। फीलिंग आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कोई भी रख लीजिएगा। इसे मैं एडजस्ट कर लूँगी। फीलिंग के चारों तरफ उंगली की मदद से मैं पानी लगा दूँगी, बिल्कुल नज़दीक करके। पानी लग गया है। छोटी रोटी पर भी लगा दूँगी मैं पानी।
इसे हाथों से थोड़ा सा बड़ा कर लूँगी, मैं फैला लूँगी ताकि ये इसके ऊपर पूरी आ जाए। ये देखें, इस तरीके से इसके ऊपर रख दिएगा और चारों तरफ से उंगली से दबा दिएगा ताकि अच्छे तरीके से बंद हो जाए और फिलिंग बाहर ना निकले। ये बंद हो गई है। अब मैं छुरी से ऐसे इसे काट लूँगी। नज़दीक नज़दीक करके इस तरह काटते जाइएगा लंबाई के रुख में। ये तकरीबन सारे निशान लग गए हैं। अब मैंने एक स्ट्रिप उठाई है, इसे गोल घुमाया है और बिल्कुल सेंटर में लाकर इसे रख दिया है। मैं इसे दबा दूंगी यहाँ पर। दूसरी स्ट्रिप को भी ऐसे ही घुमाकर मैं सेंटर में लाकर रख दूंगी कि इसमें बल आ जाए। सारे इसी तरीके से रखते जाइएगा एक दूसरे के साथ। ये देखें, इस तरीके से। लास्ट वाली स्ट्रिप आप जब रखेंगे तो उंगली की मदद से दरमियान में से अच्छी तरह दबा दिएगा ताकि सारी एक दूसरे के ऊपर चिपक जाएं। ये देखें, शेप बिल्कुल रेडी है। मैंने 8 इंच की एक और रोटी बेल ली है। इसे सामने से बिल्कुल स्ट्रेट काट लिया है, साइडों से भी बिल्कुल इसे स्ट्रेट काट लिया है। एक साइड मैंने इसकी छोड़ दी है। इस साइड पे मैं इसके फिलिंग रख दूंगी। 1 चम्मच फिलिंग लेके हाथ की मदद से फैला दिएगा। इस तरह से इसे कवर करके रोल करिएगा। 2 से 3 मरतबा इसे रोल कर लिएगा। ये मैंने 2.5 इंच का हिस्सा छोड़ दिया है। इसे दबा दिएगा दोनों साइडों से ताकि फिलिंग बाहर ना निकले। अब मैं इसे स्ट्रेट कट लगा लूँगी। नज़दीक नज़दीक लगा लिएगा। स्ट्रिप उठा के इसे राउंड घुमा लिएगा। जब स्ट्रिप में बल आ जाए तो इसे गोल करके रोल के ऊपर घुमा दिएगा और नीचे से दबा दिएगा ताकि ये इसके ऊपर चिपक जाए। सारे इसी तरीके से कर लिएगा। ये देखिए, हमारी एक और शेप रेडी हो गई है। मैंने एक और रोटी बेल ली है। 4 इंच का सर्कल मैं इसमें से काट लूँगी। ये सर्कल रेडी है। 2 मैंने काट लिए हैं एक बराबर के। फीलिंग मैंने रख दी है 1/2 चम्मच, इसे फैला दिएगा। दूसरी रोटी को मैं बीच में से हाफ कर लूँगी। चारों तरफ इसके पानी लगा दिएगा और दूसरा पीस उठाकर इसके ऊपर रख दिएगा। उंगली की मदद से इसे चिपका दिएगा कि फीलिंग बाहर ना निकले। इस तरह से दबाते जाइएगा। जो हिस्सा बचा है मैंने उस पर कट्स लगा लिए हैं सीधे करके। इसे भी मैं गोल घुमाऊंगी और ऊपर की तरफ चिपका दूंगी। ऊपर भी पानी लगा लिएगा उंगली की मदद से कि ये आराम से चिपक जाए। ये देखें, मैंने पानी लगा दिया है इसके ऊपर। सारी स्ट्रिप इसी तरह से उठाकर राउंड घुमाते जाइएगा और ऊपर लगाते जाइएगा।
ये देखें आराम से चिपक रही हैं ये। ये सारी मैंने लगा दी हैं। अब ऊपर का जो हिस्सा इसे इस तरह से राउंड कर दिएगा एक दूसरे के ऊपर कि ये कवर हो जाए और इसकी शेप में खूबसूरती आ जाए। ये देखें एक दूसरे के ऊपर लाते रहिएगा इस तरह इसे। ये हमारी एक और शेप रेडी है। एक और रोटी बेल ली है मैंने, तकरीबन आठ इंच की है ये भी। फीलिंग रख दी है मैंने इसके ऊपर। इसे सिर्फ आपने इस तरह से काटना है सामने से। फीलिंग को फैला लिएगा और फीलिंग के चारों तरफ पानी लगा दिएगा अच्छे तरीके से। ये सामने से उठाकर इसके ऊपर कवर कर दिएगा और उंगली की मदद से दबा दिएगा कि फीलिंग बाहर ना निकले। ये मैंने फीलिंग कवर कर दी है। अब मैं सामने स्ट्रेट इसके ऊपर कट लगा लूँगी। दूसरी साइड पर भी हम ऐसे ही लगा लेंगे स्ट्रेट कट। इधर से आपने स्ट्रिप उठानी है, इसे राउंड घुमाना है और सामने ऊपर की साइड पर लगा दिएगा इसे। ये देखें इस तरह से। और सामने से आपने स्ट्रिप उठाकर बिल्कुल ऐसे ही रखनी है, उसे घुमाना नहीं है, बिल्कुल सीधा रखना है उसे। इधर से स्ट्रिप उठाइएगा, इसे राउंड घुमाइएगा, सामने रख दिएगा और सामने से स्ट्रिप उठाकर बिल्कुल स्ट्रेट रख दिएगा। इसी तरीके से सारी स्ट्रिप लगाते जाइएगा। उंगली की मदद से अच्छी तरह दबा दिएगा किनारे ताकि ये चिपक जाए। ये देखिए हमारी शेप रेडी है। जहां हमने स्ट्रेट स्ट्रिप्स लगाई थी वहां से मैं इसे फोल्ड कर रही हूँ हल्का हल्का सा। ये देखें कितनी प्यारी शेप आ गई है इसकी। मैंने एक और रोटी ले ली है तीन इंच की, दरमियान में फीलिंग रख दी है इसके और उंगली से पानी लगा दिया है किनारों पर। इस तरह से इसे फोल्ड कर लिएगा और दबा लिएगा। ये मैंने कट लगा लिए हैं छोटे छोटे इस पर। इसके किनारे ऊपर उंगलियों के दरमियान में दबा दिएगा ताकि इसे पत्ते की शेप आ जाए। इसी तरह से सारे पत्ते बना दिएगा और इन पत्तों को उठाकर ऊपर रख दिएगा और दबाते जाइएगा। ये सारे पत्ते मैंने ऊपर रख दिए हैं और दरमियान में से इसे अंगूठे की मदद से दबा दिया है। ये देखें मैंने इसे और दबा दिया है। ये हमारी एक और शेप रेडी है। मैंने एक और रोटी ले ली है तकरीबन चार इंच की। दरमियान में मैंने इसकी फीलिंग रख ली है। एक साइड पर मैंने पानी लगा दिया है इसके। इसे भी मैं बंद कर लूँगी इसी तरीके से। अब आपने उठाकर एक दूसरे के ऊपर इसे रख देना है इस तरह से और इसे चिपका दिएगा। ये मैं किनारे काट दूँगी कैंची की मदद से इसके। इनको भी मैं पत्तों की शेप दे दूँगी।
उंगलियों के दरमियान में इसके एज को दबाएंगे तो इनके पत्तों की शेप खुद ब खुद बन जाएगी। जो अब नीचे का हिस्सा है इसे भी मैं दो हिस्सों में काट लूँगी और इन्हें भी पत्तों की शेप दे दूँगी। छुरी से ऐसे इसमें कट दे दिएगा जैसे पत्ते के दरमियान में होता है। ये हमारी शेप रेडी है। मैंने एक और रोटी बेल ली है आठ इंच की। इसकी मैं लंबी स्ट्रिप्स काट लूँगी, तकरीबन ढाई इंच इसकी विड्थ हो। फीलिंग मैंने रखी है, इस तरह से मैं इसको रोल कर लूँगी। ये देखें, इस तरह से उठा लिएगा इसे, दोनों साइडों से पकड़कर इसमें सलवटें दिएगा। उंगली के दरमियान में दबाकर इसे यहाँ चिपका दिएगा इस तरीके से। हमारी एक और शेप रेडी है। मैंने एक और रोटी बेल ली है चार इंच की, दरमियान में से मैं इसे काट लूँगी। इसे मैं समोसे की शेप दे दूँगी इस तरीके से। चिपका दिएगा इसे ऊपर, दबा दिएगा अच्छे तरीके से ताकि ये चिपक जाए। इसमें मैं थोड़ी सी फीलिंग भर दूँगी। इसे भी हम बंद कर देंगे पानी लगाकर ताकि फीलिंग बाहर ना आए। कैंची से मैं काट लूँगी इसे, थोड़ा सा फासला देकर। इसे भी मैं पत्तों की शेप दे दूँगी। उंगली के दरमियान में इसका एज दबाएंगे तो ख़ुद ब खुद पत्ते की शेप आ जाएगी। इसे एडजस्ट करते जाइएगा। हमारी एक और शेप बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। ये हमारी डिफरेंट शेप के समोसे बिल्कुल रेडी हैं। देखने में बहुत ही मज़ेदार लग रहे हैं। इनकी शेप भी बहुत ज़बरदस्त आई है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये शेप्स आपको कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।